Hello and welcome to this class. आज के क्लास में हम लोग करेंगे flat colour and patch colour. Okay, so ये है सेकेंड पार्ट, हम शुरू करते हैं। This is point to point tutorial series. Okay, तो सबसे पहले हम लोग सीखेंगे फिल टूल। फिल टूल कहाँ पे होता है? So today our point one is fill tool. Okay, तो सबसे पहले हम देखेंगे फिल टूल कहाँ पे होता है। ये देखिए आपका फिल टूल यहाँ पे है। ये देखिए ये टूल्स के नीचे कुछ ऑप्शंस होता है, ये नहीं दिख रहा है। आप यहाँ साइड से इसको थोड़ा सा स्लाइड कर लीजिए तो फिल टूल के नीचे मुझे कुछ ऑप्शंस दिखाना है आपको, तो ये ऑप्शंस आपका यहाँ पे नीचे आ गया। ओके, तो फिल टूल के नीचे आपका स्ट्रोक कलर आ रहा है, फिल कलर आ रहा है और नीचे का कुछ प्रॉपर्टीज़ है, ये मैं आपको समझाऊंगा। तो फिल कलर में आपको क्या करना है, आपको कलर चूज़ करना है। मान लीजिए मैं ये इमेज का रेफरेंस देख लेता हूँ, ये मेरा थोड़ा सा ऑफ वाइट कलर है, तो मैं यहाँ पे फिल टूल में यहाँ पे क्लिक करता हूँ, फिल टूल। उसके बाद मैं यहाँ पे कलर में गया, I choose the colour, fill tool, fill, यहाँ पे मैं ये वाला कलर चूज़ करता हूँ लाइक this. फिर यहाँ पे आके फिल करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने से पहले आपको ध्यान से देखना पड़ेगा कि ये आप कौन से लेयर में है। ओके, तो ये लेयर फाइव नहीं, ये हेयर लेयर है, लेयर फोर ये वाला नहीं, लेयर थ्री ये वाला नहीं, लेयर टू ये वाला। तो आपको इस लेयर टू में आके क्लिक करना पड़ेगा। ओके, तभी जाके ये फिल होगा। इसके बाद आप क्या करेंगे, ये सिलेक्टेड होके आ जाएगा, कीबोर्ड में एस्केप प्रेस कर देंगे, फिर यहाँ पे स्क्रीन में आके क्लिक करेंगे। ओके, लाइक this. अभी देखिए ये वाला आपका फिल नहीं हो रहा है। ये इसके लिए आपको क्या करना है, ये फिल टूल के नीचे आएंगे, यहाँ पे आपका गैप साइज आएगा, don't close gaps, close small gaps, close medium gap, close large gaps. यहाँ पे क्लोज लार्ज गैप्स ऑन रखेंगे। उसके बाद आप जब फिल करेंगे तो ये देखिए ये फिल हो गया। ओके, उसके बाद मैं दूसरा हेयर कलर फिल करना चाहता हूँ। ये अनहाइड करके मैं देखता हूँ कि क्या कलर है। इसका बेस है डार्क ग्रे। ओके, इसके ऊपर पैचेस आया है ग्रे का। पहले हम फ्लैट कलर देख लेते हैं। ओके, सो नेक्स्ट हम लोग देखेंगे लेयर थ्री में है मेरा, नहीं यहाँ पे लेयर थ्री में कान है, तो लेयर थ्री में जाएंगे। तो ये कलर मैंने यहाँ क्लिक किया, ये कलर क्लिक किया। फिर लेयर फोर में जाएंगे, ये वाला यहाँ क्लिक किया, यहाँ पे क्लिक किया। फिर लेयर फाइव में जाएंगे, मैं यहाँ पे फिल टूल लूँगा, यहाँ पे मैं ग्रे कलर लूँगा। देखिए ये जब सिलेक्ट आता है तो आपको प्रॉब्लम होगा, तो आपको लेयर में जाके कीबोर्ड में यहाँ पे कहीं पे क्लिक करके एस्केप प्रेस करना है दो बार, मतलब सिलेक्शन यहाँ से हट जाना है, नहीं तो ठीक से नहीं होगा। यहाँ पे हम लोग जाएंगे, ग्रे कलर चूज़ कर लेंगे, ये वाला है मेरा ग्रे कलर, डार्क ग्रे, और यहाँ पे क्लिक कर देंगे। एक दो, मैं सारा का सारा ग्रे कलर कर देता हूँ, बाद में पैच डालेंगे। ओके, ये देखिए मैंने पूरा का पूरा ग्रे कलर में फिल कर दिया, ओके। इसके बाद हम यहाँ पे एरो टूल लेंगे, जो यहाँ पे थोड़ा वाइट कलर दिख रहा है, ये मूव टूल लेके जब हम लाइन के बीच में आएँगे तो हम लोग जैसे कंट्रोल पकड़ के ड्रैग करते थे लाइन में, तो उस टाइप का सेटिंग आ जाएगा। उसको ऐसे क्लिक करके ड्रैग कर लेंगे, ये देखिए, तो मेरा ये पूरा फ्लैट कलर हो गया, ओके। तो इसको बोलते हैं फिल टूल में हमने फ्लैट कलर डाल दिया, ओके। सो ये जो पॉइंट है ये वाला है पॉइंट नंबर टू, हमने यहाँ पे फ्लैट कलर फिल कर लिया, ओके। तो इसके बाद इसी फ्लैट कलर का प्रोसेस में हम लोग पॉइंट थ्री यहाँ पे देखेंगे, patch colour, okay. Patch colour भी एक तरह का फ्लैट कलर ही होता है, लेकिन इसमें क्या होता है, ये सारे लेयर हाइड करके ये नीचे वाला इमेज को देखिए कैसे बना हुआ है। यहाँ पे जो कॉर्नर में देखिए थोड़ा डीप कलर आया है, ऊपर ग्रे में देखिए बीच में थोड़ा सा लाइट ग्रे है, फिर और थोड़ा डार्क ग्रे, फिर लाइट ग्रे, तो ये है Patch color. इससे क्या होता है, ऑब्जेक्ट को एक शैडो लाइनिंग के जैसा ड्रॉ किया हुआ आता है, जिससे ऑब्जेक्ट को थोड़ा डेप्थ मिलता है। तो हमको ये वाला चीज़ भी खुद करना पड़ेगा, ओके। इसको कैसे करेंगे देखिए, अ, सबसे पहले मैं उस लेयर में जाता हूँ, लेयर टू में जाता हूँ। लेयर टू में मुझे ये पैच डालना है। पैच कैसे डाला, डाला जाता है, एरो टूल में आके यहाँ पे क्लिक कर दीजिए, कीबोर्ड में एस्केप प्रेस कर दीजिए। अभी आप लाइन टूल लेंगे, ध्यान से देखिए, लाइन टूल लेंगे। मैंने यहाँ से यहाँ एक लाइन ड्रॉ किया, कंट्रोल पकड़ के ऐसे एडजस्ट किया जैसे पढ़ाया था। ये आप अंदाजे से कर सकते हैं, थोड़ा आर्टिस्टिक विजन होने से और थोड़ा अच्छा आएगा, फिर भी आप इसको एक थोड़ा अंदाजे में कर सकते हैं। मैं इसको ऐसे करके ऐसे कर दिया, मान लीजिए ऐसे, ओके। तो अभी मैं फिल टूल लेता हूँ, फिल टूल, ये कलर थोड़ा सा डार्क पैच वाला लेते हैं, ऐसे, पूरा ब्लैक नहीं लेंगे, अच्छा नहीं लगेगा, ओके। यहाँ पे मैंने क्लिक किया, ये थोड़ा ऑरेंजिश हो गया, नहीं ऐसा नहीं, ओके, थोड़ा सा डार्क ये वाला लाइक this, फिर क्लिक किया, हाँ थोड़ा सा डार्क हुआ, क्लिक इधर, ओके। कहीं कहीं पे आपका ठीक से क्लिक नहीं होगा तो वहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, थोड़ा कंट्रोल प्लस जूम करना पड़ेगा। मैं अंडू करता हूँ, यहाँ पे क्लिक, यहाँ पे क्लिक, ओके, यहाँ पे क्लिक। ये जो एरो मार्क जहाँ पे है आपको वहाँ पे क्लिक करना पड़ेगा लाइक this. फिर आपको यहाँ पे क्लिक, यहाँ पे क्लिक, ओके, तो यहाँ पे मेरा क्लिक हो गया लाइक this, okay. ये देखिए मेरा पैच इधर ऐसे आया। इसके बाद आपको क्या करना है, ये सिलेक्शन टूल लेना है और ये एरो मार्क से ये वाले लाइंस को डिलीट कर देना है लाइक this.
ओके तो अभी मैं देख दे, देखिए ये वाला मेरा थोड़ा डेप्थ आ गया। यही चीज़ फ्लैट Patch color मैं हेयर में करूँगा। ये हेयर के ऊपर एक बार क्लिक कीजिए, बाहर क्लिक कर दीजिए, डीसिलेक्ट हो जाएगा। कंट्रोल प्लस इसको थोड़ा अंदाजे में करते हैं। ये वाला लेयर मैं अनहाइड करता हूँ, इसको थोड़ा हाइड करता हूँ। देखिए ऐसे आ रहा है। एग्जैक्टली हम चाहे तो कर सकते हैं या फिर अंदाजे में भी कर सकते हैं। अभी ये वाला लेयर मैंने ऑन कर दिया। ये जो फ्लैट कलर है इसको थोड़ा मैं डिलीट करता हूँ। अभी ये जो लाइंस है बहुत रफली डाले हुए हैं, इसको मैं थोड़ा सा ऑर्गेनाइज करके ड्रॉ करता हूँ। लाइन टूल एक कॉर्नर पे मैं दिखाता हूँ इसको। ये वाला ऐसे मैंने ड्रॉ किया, कंट्रोल पकड़ के लाइक this. ये वाला ऐसे मैंने ड्रॉ किया, कंट्रोल लाइक this. ये वाला ऐसे ड्रॉ किया, कंट्रोल लाइक this. ये वाला ऐसे कंट्रोल, ये वाला ऐसे कंट्रोल। ये बहुत प्रैक्टिस ओरिएंटेड वर्क है, ये फटाफट आप करना चाहेंगे अच्छा क्वालिटी का नहीं आएगा। ओके, सो ये वाला ऐसे लाइक this. Okay, एक पैच मैंने डाला, ज़्यादा नहीं डालता हूँ मैं, दो तीन पैच में ही आपको दिखाता हूँ। ये वाला आपको पेशेंटली पूरा बाकी सारे पैच पैचेस डालने पड़ेंगे। ओके, ये वाला है ऐसा। ओके, अभी हम क्या करते हैं, ये बाकी लेयर थोड़ा हाइड कर दीजिए, इससे थोड़ा डिस्टर्ब हो रहा है, मुझे पता नहीं चल रहा है। हाँ, अभी हम फिल कर सकते हैं। ओके, तो अभी हम ये वाला लेयर में आए, फिल टूल मैंने लिया, फिल टूल में थोड़ा सा इस बार डार्क ग्रे ले लेते हैं और यहाँ पे हम साइड में सब डार्क ग्रे फिल कर देते हैं ऐसे। अंडू, कुछ चीज़ें जूम करके फिल करनी पड़ेंगी तभी ठीक से आएंगी ऐसे। ओके, इसके बाद थोड़ा सा लाइट ग्रे लेते हैं, मतलब इस ग्रे का थोड़ा सा कम। यहाँ पे क्लिक, यहाँ पे क्लिक, यहाँ पे क्लिक, फिर यहाँ पर, फिर यहाँ पर, फिर यहाँ पर, यहाँ पे, लाइक this. Okay, इसके बाद मैं क्या करूँगा, ये जो इनर लाइनिंग है, इनर लाइनिंग को डिलीट करूंगा, मैं बाहर का आउटर लाइन डिलीट नहीं करूंगा। ओके, ये देखिए एक क्लिक करके आप डिलीट कर सकते हैं, और अगर आप यहाँ पे डबल क्लिक करते हैं तो उसका बॉर्डर तक अपने आप सिलेक्ट हो जाएगा। देखिए डबल क्लिक में कभी-कभी पूरा बॉर्डर तक आएगा। ओके, लेकिन यहाँ पे डबल क्लिक नहीं करेंगे तो क्या होगा, वो पूरा बाहर वाला सिलेक्ट हो गया तो अच्छा नहीं लगेगा। ओके, जहाँ पे अंदर का लाइन है और बॉर्डर तक नहीं जा रहा है तो वहाँ पे आप डबल क्लिक कर सकते हैं, सो that पास पास जुड़ा हुआ लाइन एक साथ डिलीट हो जाए, मुझे बार बार सिलेक्ट ना करना पड़े। ओके, लाइक this. यहाँ ऊपर मैं फिर से फिल टूल लेता हूँ, ये वाला कलर थोड़ा लेते हैं और यहाँ पे जहाँ छूट गया वहाँ पे क्लिक करते हैं। ये देखिए आई थिंक मैंने ये वाला एक कंप्लीट फ्लैट कलर का ट्रेसिंग कर दिया। यहाँ पे और एक चीज़ हम देखेंगे, ये जो कलर्स हैं बॉर्डर मैंने ब्राउन में ड्रॉ कर दिए, ये ब्लैक में अच्छा लगता है। तो हम क्या कर सकते हैं, लेयर टू में क्लिक करेंगे, ये सिलेक्ट हो गया। यहाँ पे आप स्ट्रोक में जाएँगे, स्ट्रोक को इसको ब्लैक या ग्रे कलर थोड़ा कर देंगे। फिर दूसरा लेयर में जाएँगे, अपने आप सिलेक्ट हो जाएगा, ये स्ट्रोक को आपको ग्रे कलर कर देना है। ब्लैक भी कर सकते हैं, आपका मर्जी। इसको सिलेक्ट किया, इसको मैंने ग्रे कर दिया लाइक this. इसको सिलेक्ट किया, इसको मैंने फिल को ग्रे कर दिया। मतलब ड्रॉ करने के बाद भी जैसे हम कलर चेंज कर सकते हैं। ओके, ये लेयर मैं अनहाइड कर देता हूँ। ओके, अभी इसको मैं सिलेक्ट करके थोड़ा बाहर मूव करता हूँ, तो ये देखिए मेरा ओरिजिनल फोटो ऐसा था और मैंने अपना ट्रेसिंग से इसको इस तरीके का बनाया। मैंने एग्जैक्ट हंड्रेड परसेंट नहीं किया, अपना आइडिया से थोड़ा सा चेंज किया। आप चाहे तो एग्जैक्टली ऐसा भी कर सकते हैं। Okay, this is called patch colour. Okay, आप साइड बाय साइड ऐसा पैच डालेंगे ताकि वो थोड़ा शेडिंग थ्री डी के जैसा थोड़ा दिख सके। ओके, तो आज सिर्फ इतना कीजिए, फ्लैट कलर पहले फिल कीजिए, उसके बाद ऐसे लाइनिंग करके एक पैच कीजिए और एक कंप्लीट चीज़ें बनाइए। ओके, इसको सिर्फ एक ही चीज़ करने से नहीं होगा, आपको तीन चार प्रैक्टिस करना पड़ेगा। ओके, तो आप गूगल में जाइए, मान लीजिए बर्ड से शुरू कीजिए, जैसे बर्ड इलस्ट्रेशन, बर्ड में आपको ऐसा छोटा छोटा ड्राइंग्स मिलेंगे, इसको अगर आप लेयर वाइज बनाएँगे तो आपको बहुत आसान लगेगा। ओके, लाइक दिस. सो ये वाला जो प्रैक्टिस किया था फर्स्ट क्लास, उसको कलर कीजिए। और नेक्स्ट असाइनमेंट है आप एक बर्ड को, ओके, आपका जो आज का असाइनमेंट है, ओके, असाइनमेंट वन क्या करेंगे, okay, first class head colour, ये पहला असाइनमेंट है। और नंबर टू है एक बर्ड को ट्रेस करेंगे, bird tracing. Okay, so these are the two assignments जो आपको करना है। और नीचे जो क्लासरूम दिया है उसमें मैं आपका असाइनमेंट डाल दूंगा, उसमें आपको सबमिट करना है। कुछ भी डाउट है तो आप पूछ सकते हैं। Thank you.